यहाँ पर आपकी एंट्री होगी और इस जगह पर स्टॉप लॉस। तभी तो होता है ना कि अधिकतर लोगों के स्टॉप लॉस जाते हैं। Hello traders and welcome to the studio. I hope कि आज के दिन आपके लिए काफी एक्साइटेड रहा होगा। कल हमने ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया था एंड अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर कर दिया था नो ट्रेडिंग डे। तो मार्केट जिस तरह से कल ओपन हुई थी, गैप डाउन लगा देने के बाद में फिर सीधे अप ट्रेंड उसका दिखा था, नहीं लग रहा था कि कोई बहुत बड़ा मूव पूरे दिन में मार्केट शो करेगी। सो इस वजह से हमने कल कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। आज हमने चंबल फर्टिलाइजर को सिलेक्ट किया हुआ है ट्रेड करने के लिए। Smart Money कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग किस तरह से हम चंबल फर्टिलाइजर को ट्रेड कर रहे हैं, कुछ इसमें वो नहीं है कि आज हमने किसी दूसरे मेथड से ट्रेड कर दिया या परसों किसी दूसरे मेथड से ट्रेड किया था। बेसिकली सबसे सिंपल तो यही होता है कि आप डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग कीजिए और लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के अपनी एंट्री और स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशन लिए ट्रेड कीजिए। सिंपल, धीरे धीरे करके आप उसको और इंप्रूव करते हो और बेटर बनाने की कोशिश करते हो, जिससे कि ट्रेड में और इत्मीनान से आप बैठे रहो। अभी फ्यूचर ऑप्शन तो है नहीं कि आपने लॉट्स मार दिए तो बड़ा प्रॉफिट हो जाएगा। अब बड़ा प्रॉफिट है तो बड़ा लॉस भी है। जो नहीं लॉस बर्दाश्त कर सकता है, एक अकाउंट में बैलेंस चार पाँच या दस ही हज़ार रुपये का है और ट्रेड मारे सोच रहे हैं आज ही आज हम पाँच हज़ार को दस हज़ार बना लेंगे। अभी ट्रेड वो इक्विटी को भी नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन ये ऑप्शन में जाकर के भी पाँच हज़ार को हम दस हज़ार बना लेंगे। तो होते हैं ऐसे लोग, आपको दिखेंगे महीने दो महीने छः महीने बहुत ज़्यादा चल गए, एक साल गायब मार्केट से। अगर इस तरह के ट्रेडर बनना तो, तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर प्रोफेशनली समझदारी के साथ सीरियसली मार्केट को लेना तो इक्विटी में मास्टर बन जाओ, उसके बाद में सेगमेंट्स को ट्रेड करो, मज़ा आ जाएगा आपको। अब जैसे Smart Money के अकॉर्डिंग हम चंबल फर्टिलाइजर को कैसे रीड कर रहे हैं इसको समझने की कोशिश कीजिए। डे टाइम फ्रेम तो हम देखेंगे, लेकिन फाइव या चलिए सबसे पहले डे टाइम फ्रेम से ही शुरू करते हैं। चंबल फर्टिलाइजर को हमने यहाँ पर क्यों ट्रेड नहीं कर दिया, हमने कोशिश यहीं पर क्यों की, रीज़न है ना इसका, क्यों ऐसा क्यों है। आप डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग देखो तो प्राइस हमारा क्या कर रहा है, अपने पुराने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर की तरफ गया है। अब अगर ये स्ट्रांग है तो यहाँ से इसको ऊपर निकल जाना चाहिए ना, लेकिन यहाँ से तो ये नीचे आ गया। ठीक है, हम देख रहे हैं इतना बड़ा रिजेक्शन है। अच्छा, Smart Money में क्या होता है, या तो आपको वॉल्यूम्स यहाँ पर ज्यादा क्वांटिटी आ गई है तो आपको वॉल्यूम्स के पिकअप्स दिखाई पड़ेंगे, वॉल्यूम्स की स्पाइक्स दिखाई पड़ेंगी, मतलब कि बड़ा प्लेयर इसके अंदर ऐड हुआ है आज के। आप चंबल फर्टिलाइजर को जब देखोगे तो इसके अंदर वॉल्यूम्स के आपको स्पाइक्स दिखेंगी, प्रीवियस काफी दिनों की वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ होगा। दूसरा एक Smart Money का देखिए सबसे सिंपल कॉन्सेप्ट है, जब class वगैरह में हम इसको डिस्कस करते हैं तो थोड़ा सा बड़ा समय लगता है क्योंकि टाइम ज़्यादा होता है, हम उसको क्लियर कर सकते हैं। और कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको कि हम पब्लिक प्लेटफॉर्म पर रिवील नहीं कर सकते, उसकी अपनी बाउंडेशंस होती हैं। ये बॉडी बनी है और ये विक बन गई। देखिए इस विक का बहुत सारा काम होता है। दूसरा, इसका जस्ट आप अपोजिट कर दो, एक ये बन गई। बहुत बार आपने देखा होगा कि जब स्टॉप लॉस लिए जाते हैं तो फटाक से आपका मार्केट स्टॉप लॉस लेगी और यहाँ से स्टॉप लॉस लिया, यहाँ से मार्केट सीधे ऊपर, अभी तो ये विक बनती है ना, और नहीं तो फिर स्टॉप लॉस लेने के बाद में मार्केट सीधे निकल जाएगी अपोजिट डायरेक्शन में। बट अगर, अगर मार्केट अपोजिट डायरेक्शन में नहीं निकली, इसने आपका स्टॉप लॉस लिया, सो क्या होगा, इस वाली जगह से मार्केट में, मार्केट ने मान लीजिए आपके स्टॉप लॉस लिया, फिर यहाँ से नीचे की तरफ आ गई। थोड़ी देर तो इसने यहाँ पर कहीं ट्रेड किया, अगेन जब प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जाके इस पिन बार का हाई ब्रेक कर दे, आप ये समझ जाओ कि इसके अंदर कुछ मूव हमें देखने को मिल सकता है। अच्छा, कई तरह से हम इसको फिल्टर भी करते हैं, हर जगह हम इस पिन बार को एक्सेप्ट नहीं करते, नहीं कर सकते, उसकी एक अपनी परफेक्ट जगह होती है। वॉल्यूम्स के अपने कुछ कंफर्मेशंस होते हैं कि पर्टिकुलर इतनी वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस का मूवमेंट होना चाहिए, तो मजा आता है ना, फिर वहां पर आप बैठे रह सकते हो। अब यहाँ पर क्या हुआ कि स्टॉप लॉस गया आपका और प्राइस सीधे ऊपर की तरफ। दूसरा देखिए इसका एक क्या लॉजिक लगाया जाता है कि प्राइस ने एक बड़ा ऑर्डर फिल किया, यहाँ कहीं काफ़ी हैवी क्वांटिटी में बड़े ऑर्डर पड़े होंगे और वो स्टॉप लॉस के भी ऑर्डर हो सकते हैं, वो न्यू क्वांटिटी एग्जीक्यूशन के भी ऑर्डर हो सकते हैं कि नई क्वांटिटीज लगी है और प्राइस यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। फटाक से स्पाइक आई, इसने ऑर्डर्स फिल किया और फिर नीचे की तरफ थोड़ी देर इस जगह पर प्राइस हमारा रुका रहा। बट होता यही है कि प्राइस यहाँ से जस्ट अपोजिट जर्नी शुरू करता है और इस पिन बार का हाई ब्रेक कर देता है, मतलब अपोजिट साइड में ट्रेड करना स्टार्ट करता है। तो अगर इसको एक सिंपल कॉन्सेप्ट में समझना चाहते हो तो आपको ये देखना होगा कि आपके प्री डिफाइंड लेवल पर कहाँ पर ये पिन बार फॉर्म हुई है। ये पिन बार जितनी बड़ी होगी उतना ही ज़्यादा कंफर्मेशन आपको मिलेगा। और एक चीज़ याद रखनी है कि जो लोग बताते हैं कि पिन बार के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड मार दो यहाँ पर, ये तो नॉर्मल इंसान करता ही है, एक नॉर्मल ट्रेडर यही करेगा, वो ये नहीं देखता है यहाँ पर क्या हो रहा है। अरे आपको मालूम है ना पिन बार मतलब क्या, ये तो बेरिश है, ये तो बेरिश पिन बार है। प्राइस एक्शन में हम लोग क्या करते हैं कि प्राइस के जो एक्शन हो रहे हैं ना उसको रीड करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर कोई इंडिकेटर तो है नहीं कि वहाँ पर क्रॉस ओवर होगा तो फलाना क्रॉस ओवर हो जाएगा तो वहाँ पर ग्रीन लाइट जल जाएगी या ब्लू लाइट जल जाएगी, सब कुछ करते नहीं ना। क्या होगा, आप रीडिंग करो, आप यहाँ से अगर एक पिन बार बने तो एक कॉमन ट्रेडर क्या सोचेगा या मेजोरिटी ऑफ ट्रेडर्स क्या सोचेगी कि एक बियरिश मूवमेंट है, प्राइस अगर गिरेगा ना तो इस जगह से ये गिर जाएगा नीचे, ये तो सब सोचेंगे। हमें अपोजिट सोचना होगा ना, हमें कुछ दूसरी चीज़ सोचनी होगी। हम क्या कोशिश करते हैं कि प्राइस ने अगर ये मूव दिखाया तो इसके जस्ट अपोजिट एक मूव हो जाए, यहाँ पर प्राइस सस्टेन करे तो हम बाई करें, क्योंकि मैक्सिमम लोगों के जो स्टॉप लॉसेस होते हैं वो यहाँ पर होते हैं। आप खुद सोच कर देखो ना कि अगर आप पिन बार को ट्रेड करोगे तो यहाँ पर आपकी एंट्री होगी और इस जगह पर स्टॉप लॉस, तभी तो होता है ना कि अधिकतर लोगों के स्टॉप लॉस जाते हैं। आपको यहाँ कोशिश ये करनी कि अपोजिट वे में सोचना है। अच्छा, दूसरी चीज़ ये भी होगी, ज़रूरी नहीं है हम अपोजिट सोच रहे हैं तो वो हमेशा सही ही होगा, लेकिन एक स्टेप हम लोग आगे रहेंगे। जो एक मेजोरिटी ऑफ ट्रेडर जिसकी भी हमने बात की, हम उससे एक स्टेप आगे रहेंगे। जो वो सोच रहे हैं हम उसके जस्ट अपोजिट सोच रहे हैं, तो बहुत हद तक आपके फेवर में ऐसे ट्रेड्स जाते हैं। ये एक सिंपल सी टेक्निक है, सिंपल बहुत छोटी सी चीज़ है। इसी तरह की आगे बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो कि कैंडल्स को हम लोग रीड कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना, तो बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो कि यहाँ पर फॉलोअप हो जाती हैं। यहाँ पर वॉल्यूम का तो हमने कोई यूज़ आपको बताया ही नहीं, सिर्फ सिंपल सी एक कैंडल का बता दिया। वॉल्यूम को आप ऐड कर दोगे तो वो और पावरफुल बन जाते हैं। आई होप ये चीज़ समझ में आएगी। अभी सीधे चलते हैं चार्ट के ऊपर और वहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट हम लोग करेंगे डे टाइम फ्रेम से। अभी हमने क्या बताया कि कुछ resistance points, highs, lows, highs, और देखिए यहाँ पर प्राइस ने एक स्विंग लगा दिया और ये वाला सपोर्ट ब्रेक कर दिया और यहाँ से प्राइस फिर हमारा ऊपर चला गया। इसी सपोर्ट से सपोर्ट लेकर के प्राइस हमारा अगेन ऊपर की तरफ चला। अब अगर वाकई में प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है तो इस वाले एरिया को प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया ना, मतलब रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। अब अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो ये ऊपर चला जाए, सिंपल सी चीज़ है ना।
अगर ये ऊपर जाएगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे, लेकिन हम वेट कर रहे हैं कि प्राइस हमारा कोई सिग्नल दिखाए इस जोन में री एंटर होने का। तो यहाँ तक प्राइस गया और देखिए इसने कितना बड़ा रिजेक्शन एक दिखाया, प्राइस का ऊपर से नीचे की दिशा में एक रिजेक्शन दिखा हमें। अब इसी चीज़ को आप लोअर टाइम फ्रेम पर, अच्छा ये चीज़ समझ में, यहाँ पर देखिए कोई बहुत बड़ी चीज़ हमने नहीं ऐड की है। अगर आप देखोगे जैसे कि स्विंग अगर हम लोग देख रहे हैं तो एक ये वाला स्विंग बन रहा है, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है ना, यहाँ पर एक स्विंग बन रहा है। अब प्राइस ने इस हाई के ऊपर मूवमेंट दिखाया नहीं हम लोगों को, जब जब प्राइस यहाँ पर गया नीचे गिरा है, इस ग्रीन वाली कैंडल के पास में जब भी प्राइस गया नीचे गिरा है, यहाँ गया यहाँ से नीचे गिरा, डाउन साइड की तरफ मूवमेंट हुआ, ब्रेकआउट हुआ ना, इस ग्रीन वाली कैंडल का प्राइस हमारा सीधे नीचे, समझ रहे हैं ना। और आज जो प्राइस आया वो आपका कहाँ पर है, किस जगह पर है, यानी कि एटीन्थ ऑफ अक्टूबर की ये जो ग्रीन वाली कैंडल है इसके जस्ट लो से प्राइस हमारा रिजेक्ट हो गया, ऊपर की तरफ गया और रिजेक्ट होकर के नीचे गिर गया। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, अब इस जगह पर हम आपको दो चीज दिखाते हैं। सबसे पहले तो आप देखिए वॉल्यूम कितनी ज्यादा वॉल्यूम है, आप नॉर्मल डेज में देखोगे तो इतनी वॉल्यूम नहीं आते हैं चंबल फर्टिलाइजर के अंदर। दूसरी चीज, एक Smart Money के अकॉर्डिंग अभी हमने क्या बताया आपको कि जहां पर लोगों को ट्रैप किया जाता है, वो तो ये देख रहे हैं ना कि यहाँ पर तो बहुत पुराना रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ है, प्राइस क्या होगा, बाई होगा ना, लेकिन Smart Money ने यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग मारी हैवी क्वांटिटी के साथ में। आप देखो वॉल्यूम भयंकर आई है, है ना, 1.5 मिलियन वॉल्यूम है, नॉर्मली इतनी वॉल्यूम्स नहीं आते हैं। दूसरा, इसी जगह से हमें दिख गया रिजेक्शन अपना, यहाँ से रिजेक्शन, प्राइस नीचे की तरफ। अब ये जो पिन बार बनी है इसका अपोजिट मूव आप मार्क कर लो। यहाँ पर क्या हुआ है कि मार्केट ने लो को ब्रेक किया, इस वाली लो को ब्रेक किया, नीचे की तरफ आया और एक हाई, और फिर से प्राइस हमारा नीचे की। दूसरी चीज हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर एक और पिन बार बनी है, बट उससे पहले ये 915 की अपनी कैंडल, 915 भी हमें एक पिन बार दिख रही है। हमने क्या किया, इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन के मूव्स को मार्क कर, है ना। हम देख रहे हैं कि प्राइस वहां पर सपोर्ट ले रहा है, तो जैसे ही प्राइस ने 915 के नीचे मूवमेंट दिखाया, यहाँ पर आकर ये भी एक पिन बार नीचे की तरफ मार्केट, फिर से एक रिजेक्शन, मतलब कि इस पिन बार के जस्ट लो से रिजेक्शन, और मार्केट ने ऑलरेडी हमारी 915 के नीचे मूवमेंट दिखाया। ये भी एक अपोजिट डायरेक्शन की पिन बार। अब देखिए क्या है, ब्रेकआउट होने से पहले की मूवमेंट, प्राइस अगर हमारा ब्रेकआउट कर सकता है तो उसके पहले के प्राइस स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, समझ पा रहे हैं ना। 915 के नीचे प्राइस हमारा आया, बड़ी सी जो पिन बार बनी इसके नीचे प्राइस ने मूवमेंट दिखाई। आप यहाँ से देख लो कि जो मदर कैंडल्स फॉर्म हो रही है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, वो क्या कर रही है, हाई ब्रेक कर रही है, लो ब्रेक कर रही है। सारी मार्किंग्स हम डिलीट कर दें। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ये ग्रीन वाली कैंडल नीचे की तरफ ब्रेकआउट, इसके बाद में ये ब्लैक वाली कैंडल्स इसके नीचे की तरफ के ब्रेकआउट। तो क्या हो रहा है ना, प्राइस अपने डायरेक्शन के अपोजिट साइड में ट्रेड कर रहा है, नीचे की तरफ गिर रहा है। हमारा ऐसा मानना है कि प्राइस अपने इस गैप को भी अगर फिल कर देता है तो मूवमेंट हमें एक सफिशिएंट मूव देखने को मिल जाएगा, बाकी अगर गिरा तो गिर और भी सकता। सो इतनी छोटी सी चीज़ है, आई होप कि समझ में आया होगा आपको। जस्ट कोशिश ये कीजिए कि आप थोड़ा सा एक स्टेप आगे होकर के सोचो, क्योंकि यहाँ पर गेम सिर्फ आपकी साइकोलॉजी का है, कितना स्मार्ट वे में आप समझ सकते हो, सीख सकते हो। अब इतने बड़े बड़े जो मूव हो रही है, हमारे आपकी तो बस की बात नहीं है भाई, 1 मिलियन क्वांटिटीज़ के साथ हम तो बाई नहीं कर सकते, तो मतलब कि कोई ना कोई तो आया है।
अब अगर उसने बाइंग की है तो हम वेट करें कि प्राइस हमें इस लेवल के नीचे थोड़ा सा दिखाई पड़े तो हम मारें ट्रेड। तो यहाँ पर देखिए हमने जो ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया है, एंट्री जो हमने यहाँ पर ली अपना, तो position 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 three one five point, या ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। ऑर्डर बुक, ऑर्डर बुक में देखिए three one five point eighty five, three one five eighty five, तो चलते हैं ना three one five eighty five, okay ये अपना एंट्री का पॉइंट है। जब हम इसके आगे आएंगे ना तो नाइन फिफ्टीन के जस्ट लो के नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट है three one five point eighty five. और स्टॉप लॉस हमने जो लगाया है, आप देखोगे थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर ये वाला एरिया हमारा स्टॉप लॉस बना तीन सौ सत्रह शायद वन ज़ीरो का है, हाँ three one seven point one zero copy, ये अपना स्टॉप लॉस का एरिया है। मतलब कुल मिलाकर के तीन हज़ार रुपये के आसपास का अपना ये रिस्क बन रहा है। टारगेट जो हम सोच करके चल रहे हैं आज, देखिए मेन तो एक ये टारगेट है कि वो तो गैप फिल अगर होता है तो प्राइस यहाँ तक आ जाएगा, अदरवाइज़ कल की दो बजकर बीस मिनट की कैंडल है, दो बजकर बीस मिनट की कैंडल का जस्ट हाई, एक ये वाली टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी, ये वाला दो बीस की कैंडल का ये हाई ही हमारा टारगेट बनेगा। सो, चलिए देखते हैं आज की मार्केट में अपने लिए क्या है। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है वन थ्री टू ज़ीरो के आसपास का है। सो, इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, one three two zero two zero two zero का। सो, कोई बड़ा मूवमेंट होता है या हम कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। आज के हमारे स्टॉक के अंदर कोई बहुत बड़ा मूव नहीं आया। एक मेजर मिस्टेक जो हमसे यहाँ पर हुई है, स्टॉक का एक सफिशिएंट मूव हो चुका था। अगर हम मॉर्निंग की इन दो कैंडल्स को ही देखें तो उन्होंने करीब ढाई परसेंट का मूव दिखा दिया था। इतना बड़ा मूव दिखा देने के बाद में हमने इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। सिर्फ ये उम्मीद थी कि प्राइस अगर कम से कम अपना ये गैप भी फिल कर देगा तो ठीक ठाक मूव हमें देखने को मिल जाएगा, और अगर गैप फिल करने तक आता तो यहाँ तक भी आ सकता है थ्री डबल वन तक, जैसे कि ठीक ठाक टारगेट हमें मिल सकता है। अब देखिए मार्केट का साइड वे होना, ट्रेंड में आना, प्रॉफिट लॉस, ये सब चलता रहेगा। आई होप कि जो कॉन्सेप्ट भी आज के दिन हमने आपको समझाया ये क्लियर हुआ होगा। Smart Money कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ट्रेड करना, ये एक live एग्जाम्पल था जो कि हमने live ट्रेड करके आपको दिखाया। कल या परसों में हम एक वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें हम Smart Money के तीन स्टेप आपको बताएंगे, तीन प्रोसेस बताएंगे जिससे कि हम Smart Money को ट्रैप कर सकते हैं। ट्रैप बोलना गलत होगा, Track कर सकते हैं। कहाँ पर Smart Money की मूवमेंट्स हो रही है, किस जगह पर हम प्राइस एक्शंस को देखते हैं। बट ठीक है, इसको लाइट लेंगे एंड नेक्स्ट टाइम के लिए हम और प्रिपेयर होंगे। सो, जैसे आज हमने बताया कि वॉल्यूम्स के थ्रू हमने लिया, कैंडलस्टिक के कुछ पैटर्न्स हमने आपको बताए थे कि जैसे ये पिन बार रिजेक्शंस है ना, अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड, तो देखिए प्राइस ने क्या किया, हमारी इस वाली पिन बार को भी डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया। फिर से हमें एक एक्टिविटी दिखाई पड़ी, हमने इस कैंडल का भी लो मार्क कर लिया। अगेन एक एक्टिविटी दिखाई पड़ी, हमने इसका भी लो मार्क कर लिया। तो प्राइस कहीं ना कहीं अपने लोस को तो ब्रेक कर रहा है, बट एक साइडवे मूव में। बट अभी हमने जो चीज़ बताई है इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, और जो वीडियो हम अपलोड करेंगे उसमें तीन तरीके हम आपको बताएंगे कि कैसे आप और अच्छी तरह से Smart Money को Track कर सकते हो। उसके थ्रू जब आप काम करोगे ना तो बहुत सारी आपको हेल्प देखने को मिलेंगी। जब काम करोगे तो एक कॉन्फिडेंस के साथ अपने ट्रेड्स को आप होल्ड कर सकोगे। अब हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं एंड इस वक्त का जो अपना टाइम हो रहा है इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तीन बजकर आठ मिनट हो रहे हैं। सो तीन दस पर ये कैंडल अपनी बंद करके कंप्लीट हो जाएगी।
एंड प्रॉफिट्स तो क्या ही होंगे, थ्री थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट हो रहा है अपना। सबसे पहले स्टॉप लॉस ऑर्डर को करते हैं कैसे, यह एस्प्रेसो का अकाउंट है, आप चाहो तो इसके ऊपर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हो, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर ट्रेड यहाँ से आप स्टार्ट करोगे, इसको यूज़ करोगे थोड़े दिन, तो आपको इसका अलग ही एक एक्सपीरियंस मिलेगा। एक स्मूथनेस देता है, ऑर्डर्स लगने में डिले नहीं होगा। इक्विटीज़ करो चाहे आप ऑप्शंस करो, बहुत सारी फैसिलिटीज़ है जो यहाँ पर होगा। लॉस जब करोगे तो उसकी फिर आपको ब्रोकरेज नहीं पड़ेगी। इस तरह की काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ हैं जो आपको एस्प्रेसो दे रहा है, है ना। करेंट मार्केट में बिल्कुल जैसे ही आप इसका प्राइस, जैसे चोला फिनांस का है हमारा, इसका अगर चार्ट ओपन करें, ये देखें बिल्कुल चार्ट पर ही आपको स्टॉप लॉस और एंट्री के सारे के सारे सिग्नल्स दे देता है। मेरा स्टॉप लॉस जहाँ से हमने सेल किया हुआ है और जो मेरा स्टॉप लॉस लगा है, तो सब कुछ आपको यहीं पर मिल जाएगा बिल्कुल पास। जैसे एकदम ट्रेडिंग व्यू चलता है ना, बिल्कुल वैसे ही चलता है। लेकिन अभी हमारा हाथ सेट है ट्रेडिंग व्यू पर, तो हम जो चार्ट्स देखते हैं वो ट्रेडिंग व्यू से देखते हैं और एग्जीक्यूशन जो होता है हमारा वो एस्प्रेसो। तो चाहो तो आप इसको ओपन कर सकते हो, काफ़ी अच्छा वर्क करता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये देखिए सामने आपको प्रॉफिट दिख रहा है तीन हज़ार छः सौ। अपने इसको कैंसिल करना है, उठाना है। स्टॉप लॉस ऑर्डर तो फिलहाल अभी हम लोग कैंसिल करेंगे यहाँ से, तीन सत्रह दस पर है। चलिए ये देखिए यहीं से कैंसिल हो गया अपना कैंसिल। एंड अब वापस चलते पोजीशन बुक में, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट है, बुक कर लेते हैं। तीन सौ चौदह रुपये बीस पैसे चल रहा है। ओके, अब निकल जाए यहाँ पर price successfully placed order book, धीरे धीरे निकल रहा है। अच्छा प्राइस देखिए three one four three zero पर रुका हुआ है, तो धीरे धीरे प्राइस अपने निकल रहे हैं, धीरे धीरे। ओके लीजिए सारी क्वांटिटीज निकल गई। कितना प्रॉफिट ओवरऑल ओवरऑल three thousand eight hundred and fifty rupees का। Not bad, one is to one के आसपास का ही है। अब मूवमेंट नहीं है तो फिर हमने शुरुआत में कहा था ना, अगर स्टॉप लॉस नहीं जाता और अगर हम लास्ट तक बने रहते हैं तो जो भी प्रॉफिट मिलेगा वो लेकर के हम लोग चुपचाप बाहर निकलेंगे। इस तरह की मिस्टेक अब live मार्केट में हम कितनी भी प्रैक्टिस कर लेना, छोटी छोटी ऐसी सी मिस्टेक्स होती हैं जो हो जाती हैं। अब ये भी हमारी एक तरह की प्रैक्टिस ही है। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर अच्छा लगा Smart Money के ऊपर, और हम वीडियो अपलोड करेंगे एक डीप एनालिसिस के साथ में, उसको आप ज़रूर देखिएगा। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। Thanks and we will meet again.